तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को जी टीवी पर आने वाले सीरियल भाग्य लक्ष्मी की नई कास्ट के Per Day Salary के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानना चाहते हैं, तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्स्ट नेहा प्रजापति, जो कि सीरियल में रानो का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेकंड मायरा मिश्रा, जो कि सीरियल में मलिश्का का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर थर्ड मुनीरा कुदरती, जो कि सीरियल में शालू का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फोर्थ अमन गांधी, जो कि सीरियल में आयुष्मान का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेते हैं। नंबर फिफ्थ मानसी भानुशाली, जो कि सीरियल में बानी का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सिक्स है स्मिता बंसल, जो कि सीरियल में नीलम का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतालीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर सेवेंथ है ऐश्वर्या खरे, जो कि सीरियल में लक्ष्मी का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का सत्तर हजार रुपए लेती हैं। नंबर एट्थ है रोहित सुचांती, जो कि सीरियल में ऋषि का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का अस्सी हजार रुपए लेते हैं। नंबर नाइन्थ है कविता बनर्जी, जो कि सीरियल में सोनल का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पैंतीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर टेंथ है पारुल चौधरी, जो कि सीरियल में करिश्मा का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर इलेवेंथ है शिवानी झा, जो कि सीरियल में सोनिया का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर ट्वेल्थ है अदिति सेठी, जो कि सीरियल में आहाना का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर थर्टीन है उर्मिला सिंह रॉय, जो कि सीरियल में नेहा का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चीस हजार रुपए लेती हैं। नंबर फोर्टीन है अंकिता भाटिया, जो कि सीरियल में बलविंदर का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं।
नंबर फिफ्टीन है उदय टिकेर, जो कि सीरियल में वीरेंद्र का किरदार निभा रही हैं और इनके Per Day Salary की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का तीस हजार रुपए लेते हैं। तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।